हेलो एवरीवन, जय हिंद। तो आज का ये जो हमारा वीडियो है ये जुलाई मंथली पर बेस रहेगा। जून मंथली आप लोगों को प्रोवाइड करा ही चुकी हूँ और दो से तीन दिनों में मैं आप लोगों को अगस्त मंथली भी प्रोवाइड करा दूंगी। ग्रुप डी के एग्जाम चल रहे थे अभी आप लोगों के, NDA एग्जाम सितंबर में होने हैं, बीपीएससी का एग्जाम होना है और जितने भी स्टेट पीसीएस के एग्जाम है ना, इन सभी एग्जाम के लिए ये जो वीडियो महत्वपूर्ण होने वाला है। पूरे जुलाई मंथ का इसमें मैंने निचोड़ रखा है, नब्बे से इक्यानवे प्रश्न वैसे सेलेक्ट किए हैं इसमें, जो कि आप लोगों को मैं डिटेल में पढ़ाऊंगी। ठीक है, तो शुरू कर लेते हैं। दूरसंचार सेवा कंपनी है रिलायंस जियो, इसके नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो देखिए आकाश अंबानी, जो कि मुकेश अंबानी के बड़े बेटे हैं, इनकी जो अपॉइंटमेंट है रिलायंस जियो के नए अध्यक्ष के रूप में की गई है। मुकेश अंबानी ने अपना ही चार्ज इन्हें दे दिया है। रिलायंस जियो 2007 में स्थापना हुई, मुंबई महाराष्ट्र में हेडक्वार्टर, और मुकेश अंबानी ने इसकी स्थापना की थी। अब अध्यक्ष का डिस्कशन आया है तो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के अध्यक्ष एस एस मुंद्रा बने हैं। दिनकर गुप्ता अभी हाल ही में नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के अध्यक्ष बने हैं और सामंत कुमार गोयल ये दोबारा से भारत की जो खुफिया एजेंसी है रॉ, इसके अध्यक्ष बन गए हैं। रॉ यानी कि research and analysis wing, research and analysis wing ये इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी। और स्टार्टिंग में ही बता दूंगी मैं आप लोगों को कि जितने भी स्टूडेंट हैं जो कि इस वीडियो की पीडीएफ निकलवाना चाहते हैं, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि बिल्कुल भी फिजूल पैसे आप लोग खर्च मत कीजिए। यदि आप लोग बड़े ध्यान से ये वीडियो कंप्लीटली देखते हैं और एक बार रिवीजन के लिए बस पीडीएफ पढ़ लेंगे तो सफिशिएंट है, आप लोगों को एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। फालतू पैसे बर्बाद करने की इसमें जरूरत नहीं है, क्योंकि कुछ समय से भी यदि आप जुड़े हैं मेरी क्लास में तो आप लोगों को करंट अफेयर याद होते चल रहा होगा। अगला प्रश्न है, महाराष्ट्र के औरंगाबाद का नाम बदला गया है और बदल करके क्या रखा गया है? संभाजी नगर। अटल नगर तो देखो जो नया रायपुर है ना, नया रायपुर का नाम अटल नगर किया गया। और अटल चौक यदि पूछा जाए तो ये उत्तर प्रदेश के हजरतगंज चौराहे का नाम रखा गया है। और महाराष्ट्र में जो नवी मुंबई एयरपोर्ट है इसका नाम बदल करके डीवी पाटिल एयरपोर्ट रखा गया है। ठीक है, अब महाराष्ट्र का डिस्कशन आया है तो ये औरंगाबाद की लोकेशन है। औरंगाबाद यही बीबी का मकबरा है, इस यही मिनी ताजमहल आप कह सकते हैं, जो कि औरंगाबाद में स्थित है। तो जिन संभाजी के नाम पर ये क्षेत्र का नाम रखा गया है, ये छत्रपति शिवाजी के बड़े बेटे रहे थे। ठीक है, अगला प्रश्न है रणजी ट्रॉफी। अभी स्पोर्ट्स का प्रश्न है तो मैं आपको बता दूं ये क्रिकेट से रिलेटेड ट्रॉफी है और रणजी ट्रॉफी अभी हाल ही में मध्य प्रदेश ने जीत ली है। तमिलनाडु ने भी क्रिकेट से रिलेटेड जो ट्रॉफी है सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2021 की अपने नाम करी थी। हिमाचल प्रदेश ने भी क्रिकेट से रिलेटेड एक ट्रॉफी है विजय हजारे ट्रॉफी पिछले वर्ष की हिमाचल प्रदेश ने जीती थी।
और संतोष ट्रॉफी ये क्रिकेट से रिलेटेड नहीं है, ये है फुटबॉल से रिलेटेड जो कि केरल ने अपने नाम की है। इकतीसवां व्यास सम्मान 2021 से किसे सम्मानित किया गया? देखो, भारत में ज्ञानपीठ अवार्ड के बाद दूसरा सर्वोच्च सम्मान साहित्य जगत में माना जाता है व्यास सम्मान को। तो जो रामदरस मिश्रा है, इन्हें इकतीसवां व्यास सम्मान 2020 से सम्मानित किया गया। तीसवां व्यास सम्मान 2019 से सम्मानित किया गया। माफ कीजिए, मैंने गलत कह दिया। इकतीसवां व्यास सम्मान 2021 रामदरस, ये गलत कह दिया मैंने, माफ कीजिएगा, अभी तुरंत ही सुधार कर देती हूँ। कभी-कभी हम बोलना कुछ और जाते हैं, चाहते हैं, जुबान कुछ और बोल देती है। क्लियर कर रही हूँ मैं यहाँ पर, नेक्स्ट क्वेश्चन पहुंचने से पहले ही करेक्शन कर देती हूँ। ऑप्शन देख करके थोड़ा सा देखिए, जो शरद पगारे हैं और रामदरस मिश्रा हैं, तो शरद पगारे, शरद पगारे को नाम मिला है 2020 वाला नीलमणि फूकन दामोदर मौजो, तो छप्पनवा और संतावनवा ज्ञानपीठ अवार्ड। मैंने जैसे कहा है कि ज्ञानपीठ अवार्ड भारत में साहित्य जगत का सर्वोच्च सम्मान माना जाता है। इसके बाद होता है व्यास सम्मान। तो यहाँ मैं लिख देती हूँ व्यास सम्मान 2019, 20, 21 तीनों के अभी एक साथ प्रदान किए गए हैं ना, इसलिए बस तीन नाम में मैं कंफ्यूज हो गई थी, लेकिन क्लियर कर देती हूँ। देखिए 2019 का मिला है नासिरा शर्मा को, 2020 का मिला है शरद पगारे को और 2021 का मिला है असगर वजाहत को। तो यहाँ इकतीसवां व्यास सम्मान लिखा है, लेकिन ऑप्शन में असगर वजाहत का नाम नहीं है। रामदरस मिश्रा तब राइट आंसर होता, रामदरस मिश्रा का नाम तो इससे रिलेटेड नहीं, शरद पगारे तब राइट आंसर होता जब तीसवां व्यास सम्मान होता। ठीक है, ये चीजें मैंने क्लियर कर दी है। और हाँ, अब मैं समझी कि कंफ्यूजन क्यों था। यहाँ लिखा है व्यास सम्मान और रामदरस मिश्रा लिखा है, तो रामदरस मिश्र का नाम किससे रिलेटेड है? सरस्वती सम्मान से, तभी कंफ्यूजन हो रहा था। देखिए सरस्वती सम्मान, तो फिर यहाँ क्वेश्चन करेक्ट करना पड़ेगा। जो मैंने डिटेल बताई है व्यास सम्मान की एकदम सही है। व्यास सम्मान 2019 नासिरा शर्मा, 2020 शरद पगारे, 2021 असगर वजाहत, ये व्यास सम्मान हो गया। स्टार्टिंग के जो दो ऑप्शन बताए हैं ज्ञानपीठ अवार्ड हो गया। अब यदि मैं क्वेश्चन को सुधारूं, यहाँ लिख दूं यदि मैं सरस्वती सम्मान, तब राइट आंसर होगा रामदरस मिश्रा। अब ठीक है, तो मैं क्वेश्चन ही मॉडिफाई कर दूंगी। रामदरस मिश्रा, इनकी जो रचना है मैं तो यहाँ हूँ, इसके लिए इकतीसवां सरस्वती सम्मान इन्होंने जीता है। के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा ये अवार्ड दिया जाता है। महाराष्ट्र में भी तख्ता पलट हुआ था, जैसे बिहार में हुआ है। हालांकि बिहार में पार्टी बदली गई है, लेकिन महाराष्ट्र में मुख्यमंत्री बदल दिए गए हैं। मुख्यमंत्री पहले कौन थे? उद्धव ठाकरे। अब जो एकनाथ शिंदे हैं, ये महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री के रूप में इन्होंने शपथ ले ली है। ठीक है, और देवेंद्र फडणवीस यहाँ के उप मुख्यमंत्री बन गए हैं। और आर्टिकल 164 के तहत जो मुख्यमंत्री हैं, इनकी नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा की जाती है। तो महाराष्ट्र के राज्यपाल कौन है? भगत सिंह कोश्यारी हैं।
भारत के अटॉर्नी जनरल, तो भारत सरकार का मुख्य कानूनी सलाहकार या अटॉर्नी जनरल ही होता है, जो कि के के वेणुगोपाल पहले भी थे, लेकिन इनका कार्यकाल बढ़ा दिया गया तो अब ये अभी भी यही है। तुषार मेहता सॉलिसिटर जनरल है, प्रधानमंत्री के सलाहकार तरुण कपूर और सामंत कुमार गोयल मैंने बता ही दिया है रॉ के अध्यक्ष हैं। अटॉर्नी जनरल, इनसे रिलेटेड आर्टिकल जरूर याद रखेंगे। आर्टिकल 76 में अटॉर्नी जनरल के बारे में बताया गया है। इसमें आप प्लस एट्टी नाइन कर लो तो होता है 165, और 165 में आ, जैसे ये महान्यायवादी है, अटॉर्नी जनरल यानी कि महान्यायवादी, तो महाधिवक्ता राज्य में कौन होते हैं? महाधिवक्ता। तो 165 आर्टिकल में महाधिवक्ता के बारे में बताया गया है। तो तीन महीने के लिए फिर से के के वेणुगोपाल अटॉर्नी जनरल रहेंगे। 2017 से ये भारत के अटॉर्नी जनरल के रूप में कार्य कर रहे हैं। जो एमसी सीतलवाड़ है ये भारत के पहले अटॉर्नी जनरल रहे थे। Miss India world wide Bharat के बाहर आयोजित होने वाली सब मतलब लंबे समय तक चलने वाली ये सौंदर्य प्रतियोगिता है जिसका खिताब हाल ही में जीत लिया है खुशी पटेल ने। ठीक है, मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड 2022 का खिताब खुशी पटेल ने जीता है। ये यूके में बायोमेडिकल स्टूडेंट है। इतना लंबा तो याद नहीं रखना कि कहाँ की स्टूडेंट है, बस ये मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड का खिताब इन्होंने जीता है। हरनाज सिंधु ये भारत की हैं। इस बार का जो मिस यूनिवर्स का खिताब रहा इन्होंने जीता और मिस वर्ल्ड का खिताब जीता था पोलैंड की कैरोलिना बेलावस्का ने। 2017 में मिस वर्ल्ड रही थी मानुषी चिल्लर। अगला प्रश्न है, गेल के नए अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? तो अभी हाल ही में जो संदीप कुमार गुप्ता है ये बन गए हैं गेल के अध्यक्ष। इन्होंने रिप्लेस किया है मनोज जैन को। गेल यानी कि gas authority of India limited उन्नीस सौ चौरासी में स्थापना हुई, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर हो जाएगा। नीति आयोग के सीईओ परमेश्वरन अय्यर है। नितिन गुप्ता ये भी हाल ही में central board of direct tax के अध्यक्ष बनाए गए हैं। और तरुण कपूर के बारे में मैंने बता ही दिया है, ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सलाहकार बनाए गए हैं। इसराइल के प्रधानमंत्री अभी तक कौन थे? नेफ्ताली बेनेट, लेकिन अब जो वर्तमान में कौन बने हैं? यायर लेपिड बन गए हैं। इसराइल की यदि मैं बात करूं, इसकी कैपिटल है येरूसलम, करेंसी इजरायली न्यू सेकल है, प्रेसिडेंट इसाक हर्जोग है। इसराइल में ही है अल अक्सा मस्जिद, जिसके कारण हिंसा वाली घटना के कारण ये चर्चे में आया था। अगला प्रश्न, नवी मुंबई एयरपोर्ट। एयरपोर्ट का डिस्कशन मैंने किया ही था कि नवी मुंबई एयरपोर्ट का नाम बदला गया है और डीवी पाटिल एयरपोर्ट कर दिया गया है। ये देखिए टाइपिंग मिस्टेक है, यहाँ टाइपिंग मिस्टेक है, इसे मैं मॉडिफाई कर दूंगी। तो नवी मुंबई एयरपोर्ट का नाम बदल करके डीवी पाटिल एयरपोर्ट रख दिया गया है। कुछ अन्य एयरपोर्ट के नाम बदले गए हैं, तो एक अयोध्या का एयरपोर्ट आप रिलेट कर सकते हैं। देखिए डीबी पाटिल बताया ही मैंने। औरंगाबाद का नाम संभाजीनगर और महाराष्ट्र में एक और जगह का नाम बदला गया था उस्मानाबाद, तो उस्मानाबाद का नाम धाराशिव कर दिया गया है। हाल ही में कुछ अन्य नाम बदले गए हैं, जैसे कि राजस्थान में जो मियाँ कबाड़ा रेलवे स्टेशन है इसका नाम महेश नगर हॉल्ट, गुजरात के केवड़िया स्टेशन का नाम Ekta Nagar railway station, Jhansi railway station Veerangana Lakshmibai के नाम से जाना जाएगा।
अलीगढ़ का नाम अलीगढ़ यूपी में है, अलीगढ़ का नाम हरिगढ़ और मध्य प्रदेश का जो होशंगाबाद है इसका नाम बदल करके नर्मदापुरम किया गया था। टेनिस के चारों ग्रैंड स्लैम आप जानते ही हैं कौन से चार ग्रैंड स्लैम होते हैं। सबसे पहले होता है ऑस्ट्रेलियन ऑस्ट्रेलियन ओपन, जनवरी फरवरी के टाइम में होता है और ये हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। फिर फ्रेंच ओपन होता है मार्च अप्रैल के टाइम में, ये क्ले कोर्ट पर यानी कि मिट्टी के मैदान पर खेला जाता है। फिर होता है विम्बलडन ओपन, ये ग्रास कोर्ट यानी कि घास के मैदान पर खेला जाता है। फिर सबसे लास्ट में नवंबर दिसंबर में होता है यूएस ओपन, ये भी हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। तो इन चारों ग्रैंड स्लैम में 80 मैच जीतने वाले दुनिया के पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो ये बन गए नोवाक जोकोविक। नोवाक जोकोविक किस कंट्री से बिलोंग करते हैं? सर्बिया से। टेनिस स्टार हैं, तो वैसे खिलाड़ी और उनसे रिलेटेड खेल या कंट्री पूछी जाती है। तो देखो डेनमार्क के हैं विक्टर एक्सेल्सन, ये बैडमिंटन से रिलेटेड है। इन्होंने अभी हाल ही में सर्वश्रेष्ठ प्लेयर का अवार्ड जीता था बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन के द्वारा। राफेल नडाल टेनिस प्लेयर हैं, स्पेन से बिलोंग करते हैं। लियोनेल मेसी तो फुटबॉलर हैं और ये अर्जेंटीना से बिलोंग करते हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में फर्डिनेंड मार्कोस जूनियर किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? तो ये भी हाल ही में फिलीपींस, जिसकी लोकेशन इंडिया के पर्सपेक्टिव में आप कुछ यहाँ देख सकते हैं, इसके नए राष्ट्रपति बन गए। फिलीपींस की कैपिटल हो जाएगी मनीला, जहाँ एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर है। करेंसी हो जाएगी फिलिपीनी पेसो। अगला प्रश्न है, एफएटीएफ के नए अध्यक्ष कौन बने? मैं क्वेश्चन को बहुत ज़्यादा लेंथी नहीं बना रही हूँ ताकि आप लोग आसान आसान तरीके से सारी चीज़ों को रिलेट करते चलें। जैसे कि मैं डेली करंट अफेयर में पढ़ाती हूँ आप लोगों को, तो एक क्वेश्चन को दो से तीन मिनट तक एक्सप्लेन करती हूँ, उससे बनने वाले सारे एक्स्ट्रा फैक्ट। लेकिन यहाँ हम लगभग सौ प्रश्न डिस्कस करने जा रहे हैं, बहुत सारे फैक्ट एक ही क्वेश्चन में मिक्स करेंगे तो बहुत आप कंफ्यूज हो जाएंगे, इसलिए आसान आसान वे में आप लोगों को समझाते चल रही हूँ। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ऐसी कंट्री जो कि टेरर फंडिंग करती है, इन पर निगरानी रखने के लिए जो संस्था है जिसकी स्थापना जी सेवन कंट्रीज के द्वारा की गई थी। तो एफएटीएफ के अध्यक्ष अभी हाल ही में कौन बनाए गए हैं? टी राजा कुमार, जो कि भारत के। मैं आपको बता दूं भारत जी सेवन का हिस्सा नहीं है। कौन कौन है? एक तो कनाडा है, यूएसए है, एशिया की तरफ से जापान है, फिर इधर ब्रिटेन, मतलब चार कंट्री यूरोप से है, ब्रिटेन, फ्रांस, जर्मनी और इटली। ये है G seven countries. T Raja Kumar FATF के अध्यक्ष बनाए गए हैं और एफएटीएफ की स्थापना उन्नीस सौ नवासी में की गई थी। हेडक्वार्टर इसका पेरिस फ्रांस में। 2006 में भारत इसका ऑब्जर्वर बना और 2010 में पूर्णकालिक सदस्य बन गया था। इसी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के द्वारा पाकिस्तान को लगातार तीसरे वर्ष ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा गया है। Ajay Kumar Mathur international solar alliance में ये अध्यक्ष हैं।
और कैथरीन रशेल यूनिसेफ के अध्यक्ष पहले हेनरिटा एच फोर थी, अब कैथरीन रशेल है। और यूनाइटेड नेशन में अभी हाल ही में भारत की जो स्थायी राजदूत हैं ये रुचिरा कंबोज बनाई गई हैं। जैसे कि मैंने बताया कि हर हर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपका वीडियो इंपॉर्टेंट है। तो अभी आपके बीपीएससी या NDA एग्जाम में पूछा गया था कि यूनाइटेड नेशन में भारत के स्थायी राजदूत कौन है। टी एस तिरुमूर्ति थे उस समय, तो ऑप्शन में वो था, अभी रुचिरा कंबोज याद रखोगे। दुनिया का सबसे बड़ा बैक्टीरिया कहाँ खोजा गया है? तो अभी हाल ही में कैरिबियाई मैंग्रोव दलदल, लोकेशन मैं आपको दिखा देती हूँ, ये नॉर्थ अमेरिका है, ये साउथ अमेरिका, ये जो कैरिबियाई क्षेत्र है यही दुनिया का सबसे बड़ा बैक्टीरिया खोजा गया है। देखिए बैक्टीरिया इसे देखने के लिए मतलब कि माइक्रोस्कोप की जरूरत पड़ती है, आ, क्योंकि सूक्ष्म हमारी मतलब नॉर्मल आंखों से नहीं देखा जा सकता, लेकिन ये इतना बड़ा बैक्टीरिया पाया गया है यहाँ जो कि नॉर्मल बैक्टीरिया से 5000 गुना बड़ा है। इसकी लंबाई 0.4 इंच तक की है। कहाँ खोजा गया है? मैंग्रोव के दलदल में। तो लोकेशन दिखाना जरूरी था। अगला प्रश्न है, यूएसए के सर्वोच्च न्यायालय में सेवा देने वाली पहली अश्वेत महिला न्यायाधीश कौन बनी है? Kathleen Browne Jackson. Claire Connor MCC के इतिहास में अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला कैथरीन रशेल यूनिसेफ की हेड है और Ngozi Okonjo World Trade Organization की पहली महिला अध्यक्ष। ठीक है, जो चीजें बताई है मैंने वही लिखा हुआ है। तो ये सुप्रीम कोर्ट, अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट की छठी महिला न्यायाधीश है, लेकिन पहली अश्वेत है, है ना। हाल ही में किस देश ने अपनी पहली कोविड वैक्सीन स्काई कोविनिन के उत्पादन और बिक्री को मंजूरी दी है? तो स्काई कोविनिन को वी वन वैक्सीन ये साउथ कोरिया की है, जिसे अभी हाल ही में मंजूरी मिल चुकी है। साउथ कोरिया ने ये दुनिया का पहला तैरता शहर लॉन्च करने जा रहा है, जो कि 2025 तक लॉन्च हो जाएगा। एक एक फैक्ट डिस्कस करेंगे। मान लो इस नब्बे सौ क्वेश्चन में फिर से साउथ कोरिया का डिस्कशन आएगा, फिर बताऊंगी कि एक फैक्ट और क्या है। एक ही प्रश्न में मिक्स नहीं करते क्योंकि क्वेश्चन लंबे हैं। एक और चलो बता देती हूँ, फाइव जी नेटवर्क लॉन्च करने वाला पहला देश है। फिर एक और याद रख लो, नूरी टू स्वदेश निर्मित रॉकेट है जिसका परीक्षण साउथ कोरिया ने किया है। फिर एक और रिलेट, रिलेट कर लो कि यून सुक योल यहाँ के नए राष्ट्रपति बने हैं, है ना। तो बहुत सारी चीजें हैं, बस मिक्स करके मैं आप लोगों को कंफ्यूज नहीं करना चाहती हूँ। एनटीपीसी ने किस राज्य में भारत की सबसे बड़ी तैर तैरती सौर ऊर्जा परियोजना की शुरुआत की है? तो देखिए तेलंगाना जो है, तेलंगाना के रामागुंडम में 100 मेगावाट की तैरती हुई परियोजना का संचालन एनटीपीसी के द्वारा किया जाना है, नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन के द्वारा, ठीक है। और तेलंगाना की यदि मैं बात करूँ तो इसकी राजधानी हैदराबाद है, मूसी नदी के किनारे ये बसा हुआ है। के चंद्रशेखर राव यहाँ के मुख्यमंत्री है, तमिलसाई सौंदरराजन राज्यपाल हो जाएंगी। और गुजरात में सबसे बड़ा आप स्टेच्यू ऑफ यूनिटी रिलेट कर सकते हो या क्रिकेट स्टेडियम भी रिलेट किया जा सकता है, जो कि नरेंद्र मोदी के नाम पर रखा गया स्टेडियम है गुजरात के अहमदाबाद में। ओडिशा में भारत में सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम बनके तैयार हुआ है, बिरसा मुंडा हॉकी स्टेडियम। और कर्नाटक में सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन, दुनिया का सबसे बड़ा railway station Hubli railway station पहले नाम था, अब श्री सिद्धिरुद्र स्वामी जी रेलवे स्टेशन कर दिया गया है नाम। 1550 मीटर इसकी लंबाई है, पहले यूपी का गोरखपुर था। अगला प्रश्न है, किस राज्य के सीकरी जिले में जो खंडेला तहसील है यहाँ यूरेनियम के विशाल भंडार पाए गए हैं। तो यूरेनियम के विशाल भंडार अभी हाल ही में आ, सीकर जिला जो कि राजस्थान में यहाँ पाए गए हैं। मतलब कि राजस्थान आप ये कह सकते हैं कि आंध्र प्रदेश और झारखंड के बाद यूरेनियम खनन में मतलब कि इसके भंडारण यहाँ पाए गए हैं और इसके खनन में हेल्पफुल ये बन रहा है राज्य जिसका नाम है राजस्थान। तो यूरेनियम खनन करने वाला तीसरा राज्य राजस्थान बना आंध्र प्रदेश और झारखंड के बाद। वैसे यदि मैं बात करूं यूरेनियम की, तो यूरेनियम को किसे यू से प्रदर्शित करते हैं और खासकर एटॉमिक बम बनाने में इसका इस्तेमाल किया जाता है। और इसका एटॉमिक नंबर भी मैं आप लोगों को बता देती हूँ क्योंकि एक आप लोगों के एग्जाम में पूछे जाते हैं। कैपिटल यू से प्रदर्शित किया जाता है, एटॉमिक नंबर इसका 92 हो जाएगा। जयपुर राजस्थान की कैपिटल है, जहां भारत का पहला ऑर्गन डोनर मेमोरियल स्थापित किया गया है। इसे पिंक सिटी के नाम से भी जाना जाता है। हाल ही में मिस इंडिया वर्ल्ड 2022 का खिताब किसने जीता? मतलब ये मिस इंडिया रही, अब ये मिस वर्ल्ड में भारत को रिप्रेजेंट करेंगी। ये बनी है शिनी शेट्टी, जिनकी इमेज आप देख पा रहे हैं, ये कर्नाटक की रहने वाली है। इस बार की 2022 की मिस इंडिया यही है। खुशी को मैंने बता ही दिया है, मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड बनी है, भारत के बाहर होने वाली सबसे लंबे समय तक चलने वाली प्रतियोगिता। Harnaaz Sandhu Miss Universe, Carolina Bielawska Miss World. छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल 2022 होंगे गुजरात में और इसके लिए शुभंकर लायन शेयर लॉन्च किया गया है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स का जो चौथा एडिशन रहा ना, हरियाणा के पंचकुला में आयोजित किया गया था। अगला प्रश्न है, हाल ही में आयोजित वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में पदक तालिका में भारत कौन से स्थान पर था? भारत रहा था तैंतीसवें स्थान पर। अठारहवां इसका संस्करण था। अमेरिका इसमें टॉप पर रहा, सबसे ज्यादा मेडल इसने अपने नाम किए हैं, तेरह गोल्ड, नौ सिल्वर और ग्यारह ब्रॉन्ज। भारत ने तैंतीस मेडल इसने इसमें अपने नाम किए हैं। और टोक्यो ओलंपिक में भारत कौन से स्थान पर रहा? अड़तालीसवें स्थान पर सात मेडल के साथ में टॉप पर यूएसए था। पैरालंपिक में भारत टोक्यो में ही हुआ था पैरालंपिक, भारत उन्नीस मेडल के साथ चौबीसवें स्थान पर था। यहाँ चौबीस कर दूंगी मैं, और इसमें टॉप पर चाइना था। अगला प्रश्न है, सबसे कम उम्र के विधानसभा अध्यक्ष कौन बने हैं? अभी हाल ही में जो राहुल नार्वेकर हैं ये बने हैं सबसे कम उम्र के विधानसभा अध्यक्ष। कहाँ के बने हैं? महाराष्ट्र विधानसभा के अध्यक्ष बन गए हैं। पैंतालीस साल इनकी उम्र है। वैसे यदि देखा जाए तो जो सन्नो देवी है ये भारत में किसी राज्य की पहली महिला विधानसभा अध्यक्ष थी। पहले लोकसभा अध्यक्ष जीवी मावलंकर और पहली लोकसभा की महिला स्पीकर थी मीरा कुमार। लोकसभा के अभी अध्यक्ष तो आप जानते ही हो कौन है, ओपी बिरला, ओम प्रकाश बिरला। अभिमन्यु मिश्रा ना ये सबसे यंग सबसे युवा ग्रैंड मास्टर बने हैं। शतरंज से रिलेटेड है चंद्राणी मुर्मू सबसे युवा सांसद बनी थी, उड़ीसा से 25 साल में सांसद चुनी गई थी। अगला प्रश्न है, आयुर्वेद रत्न पुरस्कार किसने जीता है? तो अभी हाल ही में भारत की जो तनुजा नेसारी है, इन्होंने ब्रिटिश संसद के द्वारा आयुर्वेद रत्न पुरस्कार जीत लिया है। सर्वश्रेष्ठ नर्स चुना गया है केन्या की अन्ना कुबाले को। दिव्या हेगड़े ये बैंगलोर से बिलोंग करती हैं, इन्हें भी यूनाइटेड नेशन के द्वारा सम्मानित किया गया है, जलवायु कार्यकर्ता है। भानुमति घीवला, इन्हें फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड से सम्मानित किया गया, गुजरात की नर्स हैं। फैन कोड ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया? तो ऐसे में तो केवल वन लाइनर फैक्ट ही याद रख सकते हो कि फैन कोड के ब्रांड एम्बेसडर रवि शास्त्री, और रवि शास्त्री का डिस्कशन आया तो पहले ये मेंस क्रिकेट मेंस मतलब पुरुषों के कोच थे, लेकिन अब राहुल द्रविड़ हैं। तो रवि शास्त्री की एक किताब आप चाहें तो याद रख सकते हैं, क्योंकि इनकी पहली किताब लॉन्च हुई है star gazing the players. M S Dhoni किसके किसके ब्रांड एम्बेसडर हैं? देखो ये टाइटन के ब्रांड एम्बेसडर हैं, ये ड्रीम इलेवन के ब्रांड एम्बेसडर हैं, ये इंडिगो के ब्रांड एम्बेसडर हैं। अभी हाल ही में पहला जो गरुड़ एरोस्पेस है इसके ब्रांड एम्बेसडर भी महेंद्र सिंह धोनी, रेड बस के भी ब्रांड एम्बेसडर महेंद्र सिंह धोनी है। हाल ही में बायजूस के ब्रांड एम्बेसडर नीरज चोपड़ा और ओकले आईवीआर ब्रांड के ब्रांड एम्बेसडर रोहित शर्मा है। अगला प्रश्न है, भारत का स्वदेश निर्मित विमान वाहक यानी कि पहला जो Indian indigenous aircraft carrier launch हुआ है, इसका नाम क्या है? तो उसका नाम है आईएनएस विक्रांत। ये भी वन लाइनर फैक्ट में ही आप लोगों को याद रखना है। एडिशनल तौर पर इसके न लागत पूछी जाएगी न लंबाई चौड़ाई ऊंचाई। देखो बीस हजार करोड़ की लागत से तैयार किया गया है और इसकी क्षमता है कि ये अपने साथ तीस लड़ाकू विमान और हेलीकॉप्टर कैरी करके ले जा सकता है। इंडियन नेवी की स्थापना हुई थी, मतलब इंडियन नेवी डे चार दिसंबर को मनाया जाता है। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में, आर हरि कुमार इसके प्रमुख हो जाएंगे। आईएनएस ध्रुव, आईएनएस ध्रुव का मैंने आप लोगों को काफी बार बताया है कि ये भारत का पहला न्यूक्लियर मिसाइल ट्रैकिंग जहाज है। आईएनएस वगशीर इंडियन नेवी में शामिल चौथी स्कॉर्पियन पनडुब्बी है, चौथी नहीं छठवीं, क्योंकि छह पनडुब्बियां शामिल होनी थी, पांच शामिल हो चुकी हैं। कलवरी, करंज, कंडेरी, वागीर, सॉरी चौथी है वेला, पांचवी वेला, कलवरी, करंज, कंडेरी, वागीर, वेला, वागीर, वगशीर, यही है ना, वागीर, वगशीर, हाँ वगशीर छठवीं है, पांचवी छठ चौथी वेला थी। वलशुरा, इसे भी हाल ही में प्रेसिडेंट कलर अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न है, रामानुजाचार्य की प्रतिमा स्टेच्यू ऑफ पीस का अनावरण कहाँ किया गया? तो स्टेच्यू ऑफ पीस का अनावरण अभी हाल ही में श्रीनगर में किया गया है गृह मंत्री अमित शाह जी के द्वारा। तो रामानुजाचार्य जो कि एक प्रसिद्ध दार्शनिक और समाज सुधारक थे, इन्हीं की स्टेच्यू है जो कि श्रीनगर में स्थापित की गई है। इन्हीं की प्रतिमा आप रिलेट कर सकते हो स्टेच्यू ऑफ इक्वालिटी के तौर पर। देखो क्वेश्चन को आप कैसे रिलेट करोगे, ऑप्शन मैंने कुछ ऐसे सेट किए हैं जैसे कि Srinagar statue of peace, statue of equality Hyderabad में स्थापित किया गया, समानता की प्रतिमा, लेकिन पूछा जाए एकता की प्रतिमा यानी कि स्टैच्यू ऑफ यूनिटी तो ये गुजरात के केवड़िया में। पूछा जाए statue of knowledge, Bhimrao Ambedkar ji की जो प्रतिमा थी स्टेच्यू ऑफ नॉलेज, ये स्थापित किया गया महाराष्ट्र के लातूर में। तो ये सभी आप कनेक्ट कर सकते हैं स्टेच्यू से। अभी हाल ही में किस राज्य की काई चटनी को जीआई टैग देने की आ, मतलब डिमांड रखी गई है? तो ओडिशा की ये आ, चटनी है, मतलब ये चींटियों से तैयार की जाती है। वैज्ञानिक रूप से ये जो चींटियां हैं इन्हें ओकोफिला स्मार्गडीना कहा जाता है। ये ओडिशा के मयूरभंज में बहुतायत मात्रा में पाई जाती है। चींटी काई चींटियां बुनकर चींटियों से तैयार की जाती है और आदिवासियों के बीच में काफ़ी लोकप्रिय भोजन इसका माना जाता है, क्योंकि माना जाता है कि ये जो चटनी है इसमें प्रोटीन, कैल्शियम, विटामिन ये सभी भरपूर मात्रा में पाया जाता है और आदिवासी लोग इसका उपयोग औषधि उपयोग में करते हैं, जैसे कि पीलिया, जुकाम, जोड़ों को दर्द, खांसी, इन सभी में। बिहार का जर्दालू आम, मगही पान, कतरनी राइस और शाही लीची हम भूल नहीं सकते, जिसे जीआई टैग मिला है। मध्य प्रदेश का जो बालाघाट जिला है, बालाघाट जिले का जो चिन्नौर चावल है इसे जीआई टैग मिला है। कन्याकुमारी लौंग को वैसे जीआई टैग मिला है। और इसके अलावा यदि आप रिलेट करोगे तो तमिलनाडु तमिलनाडु का डिंडीकुला ताड़ा ताला है, कडांगी साड़ी है, पंचतीर्थम प्रसाद, इन सभी को जीआई टैग मिल चुका है। अभी मैं आप लोगों को जुलाई का करंट अफेयर प्रोवाइड करा रही हूँ। जब आप अगस्त में आएंगे ना तो आप लोगों को अगस्त में याद आएगा कि अगस्त के महीने में बिहार का एक प्रोडक्ट है जिसे जीआई टैग मिला है। काफ़ी सारे स्टूडेंट लोग को याद आ ही गया होगा, इसका नाम है मिथिला मखाना। बिहार का प्रोडक्ट है, इसे अगस्त में जीआई टैग मिला है। फील्ड मेडल पुरस्कार मैं आपको बता दूं ये मैथ्स के क्षेत्र का पुरस्कार है। एक सेकंड रुकेंगे, मैं पानी पी लूं। ये ना मैथ्स के क्षेत्र का अवार्ड है जो कि अभी हाल ही में यूक्रेन की प्रोफेसर है मेरीना विजायोवोस्का, इन्होंने जीत लिया है। तो इसे गणित का नोबेल भी कहा जाता है। चालीस से कम उम्र के गणितज्ञ को दिया जाता है। यह अवार्ड पाने वाली ये दूसरी महिला है, ठीक है। और पहली थी मरियम मिर्जा खानी जो कि ईरान की थी, और 1936 में अवार्ड शुरू किया गया, हर चार साल में दिया जा रहा है 1950 से। Geetanjali Shree, tomb of sand इनकी रचना है, अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार इन्होंने जीता है। करेन उल्हनबेक, मैथ्स का नोबेल, एक वो आपको याद आ रहा होगा, एबल प्राइज, ये करेन उल्हनबेक ने 2020 का जीता था। नीना गुप्ता, इन्होंने भारत में जो गणित के क्षेत्र में दिया जाने वाला अवार्ड है रामानुजा अवार्ड, इन्होंने अपने नाम किया है। अल्पसंख्यक मामलों को मंत्रालय का प्रभार किसने संभाला है? देखो दो क्वेश्चन बैक टू बैक है जिनमें मंत्रालय का प्रभार दिया गया, जैसे कि अल्पसंख्यक मामलों का जो मंत्रालय है इसका प्रभार स्मृति ईरानी संभालेंगे और इस्पात मंत्रालय अब संभालेंगे ज्योतिरादित्य सिंधिया। तो इन्हें एडिशनल चार्ज दिया गया है। अभी जो इस्पात मंत्री थे रामचंद्र प्रसाद सिंह और अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी, इन्होंने इस्तीफा दिया, जिसके बाद से एडिशनल चार्ज इन दो मंत्रियों को मिल चुका है। अगला प्रश्न है, नाटो के साथ प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किस कंट्री ने की है? तो फिनलैंड, स्वीडन दोनों नाटो के साथ प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर करने जा रहे हैं, मतलब ये इंटरेस्ट दिखा रहे हैं नाटो में शामिल होने के लिए। नाटो जो कि दुनिया का सबसे बड़ा सैन्य गठबंधन है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन इसकी फुल फॉर्म है। 1949 में स्थापना हुई, ब्रसेल्स बेल्जियम में हेडक्वार्टर है। नाटो इस साल काफी ज्यादा चर्चे में था, तो इसका स्थापना वर्ष और हेडक्वार्टर तो जरूर आप लोग याद करेंगे। फिनलैंड और स्वीडन दोनों की लोकेशन दिखा देती हूँ। फिनलैंड की लोकेशन ये है, इसके जस्ट बगल में स्वीडन है। तो फिनलैंड है ना, ये हैप्पीनेस इंडेक्स में टॉप पर था, जबकि हैप्पीनेस इंडेक्स में इंडिया 136 में था। स्वीडन ये ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स में टॉप पर था, इंडिया 87 में था। वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट काफी बार मैंने आप लोगों को बताया है, उत्तर प्रदेश सरकार की पहल है। यहाँ के जो 75 जिले हैं, हर 75 जिले के एक उत्पाद को विशिष्ट पहचान देने के लिए वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट लाया गया था उत्तर प्रदेश में, जिसकी ब्रांड एम्बेसडर कंगना रनौत बनाई गई थी। हालांकि वन ब्लॉक वन प्रोडक्ट ये हरियाणा का है, लेकिन वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट ये, अम, उत्तर प्रदेश का है। तो इसे ही डिजिटल प्लेटफॉर्म से जोड़ने के लिए ओ एन डी सी की शुरुआत की गई है। Open network for digital commerce किसने की है? उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने। तेरह एक्सप्रेसवे वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? अभी हाल ही में जो उत्तर प्रदेश है, तेरह एक्सप्रेसवे वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। आप ये भी रिलेट कर सकते हैं कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इसी उत्तर प्रदेश में भारत के जो बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे है इसका उद्घाटन किया था। साथ ही आप ये भी रिलेट कर सकते हो पांच इंटरनेशनल एयरपोर्ट वाला भारत का पहला राज्य ये भी उत्तर प्रदेश हो जाएगा। अगला प्रश्न है, जो हमारे विदेश मंत्री एस जयशंकर, इन्होंने जी ट्वेंटी देशों के जो विदेश मंत्री हैं इसकी बैठक में हिस्सा लिया है, कहाँ आयोजित की गई? तो काफी बार मैंने आप लोगों को बताया है कि जी ट्वेंटी दो हजार बाईस का जो समिट है इंडोनेशिया के बाली में आयोजित किया जा रहा है। नेक्स्ट ईयर 2023 का जो जी ट्वेंटी होगा ना, ये अपने ही देश भारत में होस्ट किया जाएगा। जी ट्वेंटी यानी कि ग्रुप ऑफ ट्वेंटी कंट्रीज, इस और भारत जी ट्वेंटी का हिस्सा है, लेकिन जी सेवन का नहीं है, याद रखना। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की जो बारहवीं बैठक थी जेनेवा स्विट्जरलैंड में आयोजित की गई। टोक्यो ओलंपिक, टोक्यो में ओलंपिक हुए और बीजिंग में, मतलब टोक्यो में समर ओलंपिक और बीजिंग में विंटर ओलंपिक हुए। अगला प्रश्न है, देखिए जापान के जो पूर्व प्राइम मिनिस्टर थे, आप जानते हैं शिंजो अबे, ये अभी भाषण दे रहे थे और भाषण देने के दौरान गोली मार करके इनकी हत्या कर दी गई थी। बाद में इन्हें मरणोपरांत जापान के हाईएस्ट सिविलियन ऑनर से सम्मानित किए जाने की घोषणा की गई थी। अभी हाल ही में आईएमएफ के पूर्व मुख्य अर्थशास्त्रियों की दीवारों पर प्रदर्शित होने वाली दुनिया की पहली महिला, भारत की पहली महिला भी यदि कहें, भारत की पहली महिला ये बनी है गीता गोपीनाथ। भारत की दूसरी व्यक्ति हैं, पहले रघुराम राजन थे, लेकिन पहली महिला यदि पूछी जाए तो गीता गोपीनाथ है। जैस्मिन हैरिसन अटलांटिक महासागर को पार करने वाली सबसे कम उम्र की आ, व्यक्ति बनी। सिरसा बांदला भारतीय मूल की ही हैं, अंतरिक्ष पर जाने वाली भारत की तीसरी महिला। आ, पहली कौन थी? करुणा कल्पना चावला, फिर सुनीता विलियमसन, फिर तीसरी सिरसा बांदला। ठीक है, लेकिन भारत में जन्मी दूसरी हो जाएंगी सिरसा बांद, क्योंकि जो सुनीता विलियमसन थी इनका जन्म भारत में नहीं हुआ था। नूरा अल मतरूशी यूएई की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री हो जाएंगी। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की स्थापना 1945 में हुई, वॉशिंगटन डीसी में हेडक्वार्टर है, मेंबर कंट्री 190 है। इसकी प्रेसिडेंट हो जाएंगी Kristalina Georgieva. Miss Universe Divine का खिताब किसने जीता है? पल्लवी सिंह ने। देखिए, Sini Shetty Miss India, Khushi Patel Miss India world wide, Harnaaz Sandhu Miss Universe. Bharat के उपचुनाव आयुक्त कौन बने? देखिए, चुनाव आयुक्त तो आप लोगों को मालूम ही है, राजीव कुमार है। उपचुनाव आयुक्त के रूप में आर के गुप्ता की नियुक्ति की गई है। नितिन गुप्ता ये CBDT Central Board of Direct Tax के अध्यक्ष हैं। परमेश्वर नैयर नीति आयोग के सीईओ। अपॉइंटमेंट वाला वीडियो जब मैंने आप लोगों को प्रोवाइड पहले कराया होगा और दो महीने पहले जब मैंने आप लोग करंट अफेयर पढ़ाया था तब नीति आयोग के सीईओ अमिताभ कांत बताए होंगे, अब चेंज हो गए हैं। सुमन बेरी उपाध्यक्ष और परमेश्वर अय्यर सीईओ। निर्वाचन आयोग की स्थापना 25 जनवरी 1950 में हुई, इसलिए 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में मनाया जाता है। हेडक्वार्टर इसका नई दिल्ली में हो जाएगा। अगला प्रश्न है एलन मस्क। देखिए एलन मस्क ना आप जानते हो ये पहले ट्विटर को खरीदने जा रहे थे, एक सौ चौवालीस चवालीस बिलियन डॉलर या एक सौ चवालीस बिलियन डॉलर था, <clears throat> मैं क्रॉस चेक कर लेती हूँ। चवालीस बिलियन ही है, ठीक है। चवालीस बिलियन डॉलर का ये डील था, मतलब कि स्पेस एक्स के जो मालिक है और टेस्ला के भी मालिक है एलन मस्क, ये ट्विटर को खरीदने के लिए इन्होंने सहमति दिखाई थी, लेकिन काफ़ी सारे प्राइवेसीज इशू आ रहे थे, मतलब ट्विटर सहमत नहीं हो रहा था कुछ डेटा शेयर करने के लिए एलन मस्क के साथ। तो बाद में एलन मस्क ने कहा कि हम ये डील रद्द करना चाहते हैं और बाद में फिर ट्विटर ने एलन मस्क पर काफ़ी ज़्यादा आरोप भी लगाए थे। फेसबुक ने भी तो नाम बदला था, फेसबुक का नाम ग्रीक भाषा का जो शब्द है मेटा के नाम पर रखा गया। Microsoft Bill Gates Paul Allen ने इसकी स्थापना की थी। अमेज़न दुनिया की सबसे बड़ी ई कॉमर्स कंपनी हो जाएगी। हाल ही में विंबलडन ओपन, विंबलडन ओपन मतलब ये 2022 की ही बात की जा रही है, इसमें मेन महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो इसमें महिला एकल का खिताब जीत लिया है एशले बार्टी ने। अच्छा, मैं आप लोगों को अभी आ, चार ग्रैंड स्लैम के नाम बता रही थी, चार ग्रैंड स्लैम के नाम बता दिए, तो यहाँ मैं चार्ट में लिखना भी चाहती हूँ कि कौन कौन से जो शुरू से ग्रैंड स्लैम हो चुके। देखो यूएस ओपन तो सबसे लास्ट में होगा, तो यूएस ओपन तो रिलेट नहीं कर सकते। बाकी के जो तीन ग्रैंड स्लैम हो चुके हैं कौन कौन से? ऑस्ट्रेलियन ओपन, फ्रेंच ओपन और विंबलडन ओपन, ये तीनों मैं रिलेट करके बता देती हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले यदि मैं बात करूँ ऑस्ट्रेलियन ओपन की, ये क्वेश्चन मैंने गलत बोला है, सुधार दूंगी। चार्ट कहाँ लिखे, यहाँ बना लेते हैं। देखो सबसे पहले आपका हुआ है ऑस्ट्रेलियन ओपन। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन में जो मेन सिंगल का टाइटल है, इधर मैं मेंस लिख देती हूँ, इधर वुमेन्स। देखो ये पांच कैटेगरी में अवार्ड दिए जाते हैं, men's single, women single, men's double, women's double और मिक्स डबल, ये पांच कैटेगरी। लेकिन सबसे ज्यादा पूछे जाने वाली ये सिंगल कैटेगरी है, है ना। तो इसमें याद रखना ऑस्ट्रेलियन ओपन में मेंस सिंगल का टाइटल जीता था राफेल नडाल ने, वुमेन सिंगल का टाइटल इसमें जीता था एशले बार्टी ने। ये ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करती है, अब इन्होंने संन्यास ले लिया इसलिए ये चर्चे में आई थी। 25 वर्ष की उम्र में संन्यास लेने संन्यास लेकर के इन्होंने दुनिया को चौंका दिया था। फिर क्या हुआ, मिट्टी के मैदान पर खेला जाता है फ्रेंच ओपन। फ्रेंच ओपन में भी मेंस सिंगल का टाइटल किसने जीता, राफेल नडाल ने जीता, और वुमेन सिंगल का टाइटल जीता ईगा स्विटेक ने। अब आता है विंबलडन ओपन, जो कि सबसे पुरानी प्रतियोगिता है। तो विंबलडन ओपन का भी यदि हम डिस्कशन करें तो इसमें वुमेन सिंगल का टाइटल जीता है एलेना रायबाकिना ने, ठीक है। और मेन सिंगल का टाइटल अब इसमें जीता है नोवाक जोकोविक ने। विंबलडन ओपन दुनिया का सबसे पुराना टेनिस टूर्नामेंट है, घास के मैदान पर खेला जाता है। ये चीजें यहाँ लिख दी गई हैं। और नोवाक जोकोविक का कुल मिलाकर के इक्कीसवां ग्रैंड स्लैम है। विंबलडन का, विंबलडन, विंबलडन और इधर फ्रेंच और ऑस्ट्रेलियन। चलो तीन कंप्लीट हो गए। अगला प्रश्न है, अमेरिका की सबसे अमीर स्वनिर्मित जो महिला अरबपतियों की या सबसे अमीर महिलाओं की लिस्ट जारी की गई थी, इसमें जिस भारतीय को शामिल किया गया था इसका नाम है जयश्री वी उल्लाल। ओवरऑल इन्हें पंद्रहवें स्थान पर रखा गया था। 1.9 अरब डॉलर की संपत्ति के साथ ये ओवरऑल पंद्रहवें स्थान पर रही थी। 2018 में इन्हें वर्ल्ड के सर्वश्रेष्ठ सीईओ का पुरस्कार दिया जा चुका है। फोर्ब्स के द्वारा जारी दुनिया के सबसे शक्तिशाली महिलाओं की लिस्ट में मैकेंजी स्कॉट, जो कि जेफ बेजोस की पूर्व पत्नी, ये टॉप पर थी। भारत की तरफ से निर्मला सीतारमन टॉप पर थी, ओवरऑल 37 रैंक थी। कमला हैरिस वाइस प्रेसिडेंट है अमेरिका की, ये भी भारतीय मूल की हैं। फाल्गुनी नायर ये नायका की फाउंडर और सीईओ, इनका नाम ना तब आया था कि ये भारत की पहली महिला स्वनिर्मित अरबपति बनी थी। राइट टू हेल्थ बिल लाने वाला देश का पहला राज्य ये बना है राजस्थान। कहने का मतलब है कि अब राज्य के नागरिकों के स्वास्थ्य की देखभाल करना राज्य सरकार का कर्तव्य होगा। तो Rajasthan right to health bill लाने वाला पहला राज्य बन गया है। कर्नाटक की यदि मैं बात करूं, आयुष्मान भारत योजना के क्रियान्वयन में टॉप पर है। हरियाणा ये भी हाल ही में चिराग योजना लेकर के आया था और पांच एयरपोर्ट वाला पहला राज्य उत्तर प्रदेश हो जाएगा। अमेरिका का जो सर्वोच्च नागरिक सम्मान है प्रेसिडेंशियल मेडल ऑफ फ्रीडम, यह अवार्ड पाने वाली सबसे कम उम्र की महिला बन गई है कौन? सिमोन बाइल्स। ये एक जिम्नास्ट है, अमेरिका से बिलोंग करती हैं। टाइम मैगजीन के द्वारा इन्हें सर्वश्रेष्ठ एथलीट भी चुना गया था, जबकि सर्वश्रेष्ठ या आप कह सकते हैं कि Person of the year, Time magazine के द्वारा पर्सन ऑफ द ईयर ये तो चुना गया था कमला हैरिस और जो बाइडन को। एथलीट ऑफ द ईयर ये चुना गया सिमोन बाइल्स को। अगला प्रश्न है, भूटान में भारत के अगले राजदूत कौन बने हैं? तो अभी हाल ही में जो सुधाकर दलेला है भूटान में भारत के अगले राजदूत बन गए। पहले कौन थी? रुचिरा कंबोज, लेकिन रुचिरा कंबोज अब यूनाइटेड नेशन में भारत के स्थायी राजदूत बन गई, तो इनका स्थान अब ले लिया है सुधाकर दलेला ने। तो भूटान इसकी कैपिटल है, थिम्पू करेंसी नगुलतरम, लोताय शेरिंग यहाँ के प्रधानमंत्री हो जाएंगे। विनय मोहन क्वात्रा ये विदेश सचिव हैं। पहले ये नेपाल में भारत के राजदूत थे, लेकिन अब नेपाल में भारत के राजदूत नवीन श्रीवास्तव बने हैं। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में देवघर हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है? तो झारखंड में इन्होंने देवघर देव देवघर हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है। इससे भी इंपॉर्टेंट आप लोगों को याद रख लेना है कि इन्होंने जो बारह ज्योतिर्लिंग में से शामिल एक बाबा बैद्यनाथ धाम है, इसका जीर्णोद्धार कराया गया, तो उसका भी उद्घाटन इन्होंने किया। आप कह सकते हैं कि बाबा बैद्यनाथ धाम के दर्शन करने वाले भारत के पहले प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं और यहीं पर इन्होंने देवघर हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है। झारखंड की राजधानी हो जाएगी रांची, हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री हो जाएंगे और आर एन रवि राज्यपाल हो जाएंगे। बेतला नेशनल पार्क यहाँ का प्रमुख नेशनल पार्क हो जाएगा। किस एक्सप्रेसवे को भारत के पहले एलिवेटेड शहर शहरी एक्सप्रेसवे के रूप में विकसित किया जा रहा है? तो अभी हाल ही में जो बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे है, माफ कीजिएगा ये द्वारका एक्सप्रेसवे का, हाँ द्वारका एक्सप्रेसवे है, जिसे भारत के पहले एलिवेटेड शहरी एक्सप्रेसवे के रूप में विकसित किया जा रहा है। इसे नॉर्दर्न पेरिफेरल रोड के नाम से भी जाना जाता है और ये एक्सप्रेसवे उनतीस किलोमीटर लंबा है, उन्नीस किलोमीटर हिस्सा इसका हरियाणा में आता है और दस किलोमीटर ये दिल्ली से जुड़ता है। तो ये एलिवेटेड एक्सप्रेसवे जो टेक्नोलॉजी है ये एक तरह से पुल के रूप में होता है, उन इलाकों पर बनाया जाता है जहाँ घनी आबादी की वजह से जमीन का अधिग्रहण करना मुश्किल हो जाता है। कम जगह है तो इस तरह से एलिवेटेड सड़कें निकाल करके नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके ट्रांसपोर्ट को सुगम किया जाता है। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट में 500 डॉट गेंद फेंकने वाले दुनिया के पहले गेंदबाज बने हैं Bhuvneshwar Kumar. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा। आईपीएल के इतिहास में पहले रिटायर्ड खिलाड़ी आर अश्विन बने थे, मैंने बताया था आप लोगों को। अगला प्रश्न, I two U two grouping से कौन से देश जुड़े हैं? तो आई से इसराइल, आई से इंडिया, फिर यू से यू ई यूएई और यू से यूएसए। तो चार कंट्रीज में शामिल है, इंडिया, इसराइल, यूएई, यूएसए। तो इन चारों देशों के लीडर इस समिट में पार्टिसिपेट करने जा रहे हैं। अगला प्रश्न है, भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल हवाई अड्डा कौन बन रहा है? तो इसमें से जो लेह एयरपोर्ट है ये भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल एयरपोर्ट के रूप में इसे विकसित किया जा रहा है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के द्वारा, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में हुई, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर। संजीव कुमार इसके अध्यक्ष हो जाएंगे। भारत का सबसे लंबा जो डबल डेकर फ्लाईओवर है कहाँ बनाया गया है? तो ये बनाया गया नागपुर में। नागपुर जिसे आप संतरा नगरी के नाम से जानते हैं। National highway authority of India limited इसके द्वारा 3.14 किलोमीटर लंबा ये डबल डेकर फ्लाईओवर है जो कि नागपुर में बनाया गया है। नागपुर ये किसका निर्वाचन क्षेत्र है? ये हमारे जो जहाज रानी और शिपिंग मंत्री हैं नितिन जयराम गडकरी जी, इसका निर्वाचन क्षेत्र है, इनका निर्वाचन क्षेत्र है। हुबली में सबसे लंबा रेलवे स्टेशन मैंने आप लोगों को याद करा ही दिया है, श्री सिद्धिरुद्र स्वामी जी रेलवे स्टेशन कर्नाटक में है। भोपाल में भारत का पहला world class railway station Kamlapati railway station आप लोगों ने याद किया है। और इंदौर में एशिया का सबसे बड़ा स्पीड ट्रैक नाट ट्रैक्स का उद्घाटन किया गया था। अगला प्रश्न है, अभी हाल ही में जेंडर गैप रिपोर्ट जारी की गई। आप ये भी याद रखना कि रिपोर्ट किसके द्वारा रिलीज की जाती है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने gender gap gap report release की है। 146 कंट्रीज के बीच में भारत को मिला है 135वां स्थान, इसमें टॉप पर हो जाएगा आइसलैंड। वैसे यदि आप रिलेट करो तो हैप्पीनेस इंडेक्स में इंडिया को मिला है 136 प्लेस, इसमें टॉप पर हो जाएगा फिनलैंड। वैसे यदि आप रिलेट करोगे तो प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में इंडिया को मिला है 150वां स्थान, टॉप पर हो जाएगा नॉर्वे। और 101 पोजीशन किसकी है भारत की? भारत की किसमें है? हंगर इंडेक्स यानी कि भूख सूचकांक में 101 नंबर पर रहा है। मैं इसलिए कह रही हूँ कि आप लोग पीडीएफ को नहीं निकलवाएंगे क्योंकि मेरी राइटिंग सही नहीं रहती है। अब देखो यहाँ हंगर लिखा हुआ आप लोगों को समझ में आ नहीं रहा है। पीडीएफ निकलवा करके पैसा बिल्कुल खर्च नहीं करेंगे, कोई मतलब नहीं है। मैं राइटिंग दिखाने के लिए आपको नहीं कि मेरी राइटिंग अच्छी है, बस जो चीज़ मैं लिखना चाह रही हूँ समय की बचत करने के लिए थोड़ी सी डॉक्टर वाली लैंग्वेज में मैं लिख देती हूँ, भावनाओं को समझे बाकी आप लोग। अगला प्रश्न है, किस देश की स्पेस नहीं होगा, स्पेस एजेंसी है जेम्स वेब टेलीस्कोप। तो सबसे पहले ये याद रख लो कि बहुत चर्चित जो जेम्स वेब टेलीस्कोप है ये किस स्पेस एजेंसी से रिलेटेड है? नासा से। ये इसलिए चर्चे में आए थे क्योंकि इसने अभी तक इतिहास में ब्रह्मांड की सबसे गहरी और क्रिस्टल क्लियर तस्वीर, आप देख सकते हैं ब्रह्मांड की तस्वीर जारी की गई, लेकिन ऐसा लग रहा है एकदम पास से ली हुई तस्वीर है, इसलिए ये चर्चे में आया है। इसमें आकाश गंगाओं के विशाल समूह को दिखाया गया है। पूरी डिटेल आप लोगों को लिखी हुई है इस जेम्स वेब टेलीस्कोप के बारे में। जब आप पीडीएफ को पढ़ेंगे ना तो आपको ए टू जेड चीजें समझ में आ जाएंगी। वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उस हिसाब से मैं आप लोगों को चीज़ों को ओवरऑल बता ही रही हूँ, लेकिन आपको जानकारी ज़्यादा ही चाहिए कि मेंस के पर्सपेक्टिव से भी आप पढ़ेंगे तो पीडीएफ आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। तो मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से इस प्रश्न से जेम्स वेब टेलीस्कोप ये की पॉइंट याद रखेंगे। नासा जो कि अमेरिका की स्पेस एजेंसी, इससे संबंधित है, इसलिए चर्चे में आया था। अगला प्रश्न है, इंटरनेट क्रांति के जनक माने जाने वाले ऐसे कौन से व्यक्ति थे जिनका अभी हाल ही में निधन हो गया? तो इंटरनेट क्रांति के जनक माने जाते थे ब्रजेंद्र कुमार सिंघल, इनका भी हाल ही में निधन हो गया है। वीएसएनएल यानी कि विदेश संचार निगम लिमिटेड के इसके पूर्व जनक रहे थे। और फिर यदि मैं बात करूं फर्नांडो कार्बटो की, तो इनका भी निधन हुआ। ये पासवर्ड के, पासपोर्ट नहीं पासवर्ड होगा, पासवर्ड तो यूज करते ही होंगे आप लोग अपने कंप्यूटर वगैरह में, तो पासवर्ड का जनक माना जाता है फर्नांडो कार्बटो को। वर्गीस कुरियन कौन है? तो भारत में दुग्ध क्रांति White revolution in India, इसके जनक वर्गीस कुरियन है। सोली सोरब जिनका भी निधन हुआ, ये भारत के पूर्व अटॉर्नी जनरल हैं। अगला प्रश्न है, किन दो स्थानों को टाइम मैगजीन के द्वारा वर्ल्ड ग्रेटेस्ट प्लेस ऑफ 2022 में शामिल किया गया है? तो गुजरात का अहमदाबाद और केरल, इन दोनों को ही 2022 के सर्वश्रेष्ठ स्थानों में शामिल किया गया है। चीन और किस देश के बीच में सी गार्डियंस एक्सरसाइज का आयोजन हो? तो चाइना और पाकिस्तान, मतलब कि भारत के दोनों कंधे पर बैठे हुए दो देश है जो चाइना पाकिस्तान, इन दोनों के बीच में सी गार्डियंस एक्सरसाइज का आयोजन हुआ है। भारत पाकिस्तान के बीच में कौन सी रेखा है? रेड क्लिफ रेखा। भारत और चाइना के बीच में कौन सी रेखा है? मैकमोहन रेखा। तो इन दोनों देशों के बीच में जो एक्सरसाइज आयोजित की गई, इसका एडिशन था दूसरा, संघाई दर चाइना में आयोजन हुआ। थीम तो नहीं पूछी जाएगी, तो आप याद रख सकते हो। नेपाल के साथ भारत की एक्सरसाइज है सूर्य किरण, रसिया के साथ है इंदिरा एविया इंदिरा। अगला प्रश्न है आईएसएसएफ यानी कि इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन निशानेबाजी विश्व कप में आठ मेडल के साथ पदक तालिका में कौन टॉप पर था? तो साउथ कोरिया में प्रतियोगिता आयोजन हुई जिसमें आठ पदकों के साथ भारत इसमें टॉप पर रहा था। संघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा पहला सांस्कृतिक और पर्यटन राजधानी चुना गया है भारत का कौन? वाराणसी। वो गंगा नदी के किनारे बसा हुआ है, नरेंद्र मोदी जी का निर्वाचन क्षेत्र है और इसी वाराणसी में काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का उद्घाटन किया गया है। भोपाल में मैंने बता ही दिया कमलापति रेलवे स्टेशन। मुंबई से ये याद रख लो आप लोग कि भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय क्रूज सम्मेलन यहीं आयोजित होगा और जयपुर इसे यूनेस्को के हेरिटेज साइट में 2019 में शामिल किया गया था। वर्ल्ड मास्टर एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2022 में 100 मीटर स्प्रिंट प्रतियोगिता स्प्रिंट में भवानी देवी डागरी ने कौन सा मेडल जीता है? गोल्ड मेडल जीता है। इनका क्वेश्चन मैंने इसलिए ऐड किया है, इनकी उम्र आप देख सकते हैं चौरानवे वर्षीय है। 10 जुलाई को जो प्रतियोगिता आयोजित की गई थी वर्ल्ड मास्टर एथलेटिक्स एथलेटिक्स की 100 मीटर स्प्रिंट में इन्होंने गोल्ड मेडल दिला दिया है। अगला प्रश्न है, किस देश में अभी हाल ही में राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया है? मतलब पहली बार यहाँ राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया है। 50 डिग्री से ज्यादा टेम्परेचर यहाँ दर्ज किया जा रहा है। जरूरी हो तभी घर से बाहर निकलें, ऐसा यहाँ की सरकार ने आदेश दे दिया है। यूनाइटेड किंगडम, मतलब कि 40 डिग्री के आसपास यहाँ का टेम्परेचर पहुंच रहा है। रेड अलर्ट का अर्थ है कि यहाँ जीवन जोखिम में है और जो हमारा डेली रूटीन है इसे चेंज करने की जरूरत है। ब्रिटेन की capital London, currency pound sterling. जल्द यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं जो भारतीय मूल के ऋषि सुनक बन सकते हैं। बन सकते हैं कहने का मतलब है कि प्राइम मिनिस्टर की रेस में यहाँ सबसे आगे हैं। पहले यहाँ के वित्त मंत्री हुआ करते थे, इन्होंने पद से इस्तीफा दे दिया था। एक बार और पानी पी लो। तीस के आसपास क्वेश्चन बच गए हैं आप लोगों के। वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2022 का आयोजन कहाँ हुआ? तो इसका आयोजन अमेरिका के यूजीन में हुआ था और ये इसी प्रतियोगिता में नीरज चोपड़ा ने सिल्वर जीता था, याद रखना। इसका उन्नीस अठारहवां संस्करण था। नेक्स्ट फिर होगा हंगरी, फिर जापान में होगा। इंग्लैंड में कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 का आयोजन हुआ, टॉप पर ऑस्ट्रेलिया थी। अभी जो फीफा मेंस वर्ल्ड कप चल रहा है ये कतर में हो रहा है।
अगला प्रश्न है, केवीआईसी के अध्यक्ष कौन बने? खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग। तो अभी हाल ही में जो मनोज कुमार है ये बने हैं खादी एवं ग्राम उद्योग आयोग के अध्यक्ष। इन्होंने विनय कुमार सक्सेना का स्थान लिया, क्योंकि आप लोगों को मालूम है कि विनय कुमार सक्सेना अब दिल्ली के एलजी बन गए हैं। केवीआईसी की स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में मुंबई महाराष्ट्र में हेडक्वार्टर है। इसका पहला सिल्क प्रोसेसिंग प्लांट गुजरात के सुरेंद्र नगर में स्थापित किया गया है। भारत की खुफिया agency research and analysis wing, इसके अध्यक्ष सामंत कुमार गोयल और आईबी इंटेलिजेंस ब्यूरो के तपन कुमार डेका बने हैं। नीति आयोग के उपाध्यक्ष सुमन बेरी हो जाएंगे। एफआईएच महिला हॉकी वर्ल्ड कप 2022 का खिताब जीत लिया है किसने? नीदरलैंड ने जीता। नीदरलैंड का मैप नहीं ऐड कर पाई, लेकिन नीदरलैंड की कैपिटल एम्स्टर्डम, करेंसी यूरो हो जाएगी। तो भारत इस वर्ल्ड कप में नौवें स्थान पर रहा। आयोजन इसका स्पेन और नीदरलैंड में किया गया। पंद्रहवां इसका एडिशन रहा था। अगला प्रश्न है, किस देश, किस राज्य में पहली बार एआई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड डिजिटल लोक अदालत की शुरुआत की गई है? एआई क्या होता है? कृत्रिम बुद्धिमत्ता, यानी कि इंसानों जैसे सोचने समझने की क्षमता को किसी मशीन में डेवलप करना, ऐसी मशीन जो कि इंसानों जैसे सोच समझ सके। तो ऐसे में जो राजस्थान है, राजस्थान हाईकोर्ट में पहली बार इंसानों के जैसे बुद्धिमत्ता वाले एआई बेस्ड लोक अदालत की शुरुआत की गई, ताकि भारत में जो लाखों की संख्या में केसेस पेंडिंग है इसे निजात मिल सके, मतलब कुछ तो हेल्प मिलेगी ही। किस प्रसिद्ध खिलाड़ी, ऐसी कौन सी खिलाड़ी जो राज्यसभा की सदस्यता ले ली है? पीटी उषा। क्या ये उड़न परी के नाम से जानते हैं इसे? हाँ, तो पीटी उषा 2022 में अभी जुलाई में इन्होंने राज्यसभा की सदस्य ले, सदस्यता ले ली। सभापति एम वेंकैया नायडू ने पीटी उषा को शपथ दिलाई। अब इसमें आप कंफ्यूज नहीं हुए, क्योंकि जो राज्यसभा के सभापति होते हैं ये भारत के वाइस प्रेसिडेंट होते हैं। तो जब पीटी उषा शपथ ले रही थी उस समय कौन थे? एम वेंकैया नायडू थे। तो कंफ्यूज करने के लिए ऐसा क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि भाई इन्होंने राज्यसभा की सदस्यता ली, सदस्यता दिलाई किसने, और आप कंफ्यूज होकर के आप जगदीप धनखड़ कर दी, क्योंकि अब तो उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ही बन गए हैं। लेकिन याद रखना जुलाई तक कौन थे? वेंकैया नायडू जी थे। पीटी उषा उन्नीस सौ तिरासी में इन्हें अर्जुन अवार्ड मिला, मिल चुका है और उन्नीस सौ पचासी में पद्मश्री, जो कि भारत का चौथा हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है। राज्यसभा में देखो, राज्यसभा का उल्लेख आर्टिकल 80 में है। भारत का उच्च सदन है और स्थायी सदन, यानी कि कभी भंग नहीं होता। तो इनमें बारह सदस्यों को राष्ट्रपति द्वारा निर्वाचित किया जाता है, जो कि कला, साहित्य, ज्ञान, खेल और सामाजिक सेवाओं में योगदान देने वाले होते हैं। तो इन्हें राष्ट्रपति के चुनाव में वोट डालने का अधिकार नहीं होता है, ठीक है। और राज्यसभा में मनोनीत होने वाले पहले खिलाड़ी कौन थे? सचिन तेंदुलकर थे। हिमा दास असम के द्वारा, असम सरकार के द्वारा इन्हें डीएसपी बनाया गया है। सानिया मिर्जा ने तो संन्यास ले लिया है और जो पीवी सिंधु अभी कॉमनवेल्थ गेम्स में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। मंकी पॉक्स का पहला केस अभी हाल ही में भारत में देखा गया है, केरल में। केरल में देखो टोमेटो फ्लू वायरस भी पहला जो है केरल में देखा गया है, निपाह वायरस भी केरल में, नाइल वायरस भी केरल में। तो ये सभी हम लोगों ने केरल से रिलेटेड पढ़ा है। मंकी पॉक्स ये उन्नीस सौ सत्तर में अस्तित्व में सामने आया था, है ना, मतलब कि अफ्रीका में निकला था ये केस, पहली बार बंदरों से फैला था, फिर इंसानों में फैला। छोटे छोटे रेड रेड दाने निकल आते, अभी तक इसका कोई ठोस इलाज नहीं निकल पाया है, ठीक है। पहली बीमारी आ, मतलब दुनिया में पहला केस ये 1970 में देखने को मिला। वैसे इस बीमारी का पता उन्नीस सौ अंठावन में चल गया था। अगला प्रश्न है, एससीओ के नए सदस्य कौन बना? एससीओ के अभी तक आठ मेंबर कंट्रीज थी, नौवां अभी हाल ही में बन गया ईरान।
SCO Shanghai corporation organisation, इसकी स्थापना पांच देशों ने मिलकर की थी, Russia, China, Uzbekistan, Kazakhstan, Russia, China, Kazakhstan, Tajikistan और किर्गिस्तान, इन्होंने स्थापना की थी। लेकिन इसमें शामिल हुआ 2001 में उज्बेकिस्तान, तब से इसे शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन के नाम से जाना जा रहा है। तो छह कंट्री तो ये हो गई। फिर 2017 में दो और मेंबर कंट्री इसमें शामिल हुई, इंडिया और पाकिस्तान, आठ हो गई। और अब नया देश इसमें शामिल हो चुका है ईरान। ईरान की कैपिटल क्या हो जाएगी? तेहरान। ईरानी रियल करेंसी, लेकिन बाद में तोमानी ये करेंसी इसने लॉन्च की थी। इंडिया इनोवेशन इंडेक्स, जिसे आप नवाचार सूचकांक के नाम से जानते हैं, नीति आयोग रिलीज करता है, ये भी याद रखना। तीन एडिशन ये जारी कर चुका है और तीनों इंडेक्स में अभी तक टॉप पर केरल इसमें रहा है। अगला प्रश्न है श्रीलंका, चलो बाकी ऑप्शन देख लो। तो नीति आयोग के ही द्वारा हेल्थ इंडेक्स रिलीज किया गया, केरल इसमें टॉप पर था। इंद्रधनुष वैक्सीनेशन प्रोग्राम को लेकर के ये जो योजना है इंद्रधनुष क्रियान्वयन में उड़ीसा टॉप पर है। मध्य प्रदेश एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक में टॉप पर है। श्रीलंका के नए राष्ट्रपति बने हैं कौन? रनिल विक्रमसिंघे। प्राइम मिनिस्टर दिनेश गुणवर्धने बने हैं। इमैनुअल मैक्रोन हो जाएंगे फ्रांस के। यायर लेपिड ये <clears throat> प्राइम मिनिस्टर है कहाँ के? इसराइल के। शाहबाज शरीफ कहाँ के हैं? ये हो जाएंगे पाकिस्तान के। पंद्रहवीं राष्ट्रपति भारत की कौन बनी? देखो प्रतिभा पाटिल के बाद दूसरी महिला राष्ट्रपति, वैसे हम देखें तो भारत की पहली महिला आदिवासी राष्ट्रपति बन गई द्रौपदी मुर्मू। और उपराष्ट्रपति कौन बने हैं? जगदीप धनखड़। आनंदीबेन पटेल उत्तर प्रदेश की राज्यपाल है। अनुसुईया उइके छत्तीसगढ़ की राज्यपाल है। उपराज्यपाल बोला क्या मैंने? आनंदीबेन छत्तीसगढ़ की राज्यपाल, अनुसुईया आनंदीबेन उत्तर प्रदेश की राज्यपाल, अनुसुईया उइके छत्तीसगढ़ की राज्यपाल और एम वेंकैया नायडू जी अभी तक उपराष्ट्रपति थे, अब जगदीप धनखड़ हैं। ग्रीष्मकालीन ओलंपिक और पैरालंपिक 2028 वाला कहाँ आयोजित होगा? लॉस एंजल्स अमेरिका में, ठीक है, अठारहवां संस्करण होगा इसका। मैं यहाँ आप लोगों को लिख देती हूँ, दो तरह के ओलंपिक होते हैं। देखिए समर ओलंपिक, विंटर ओलंपिक, दोनों चार चार साल में होते हैं। तो 2020 का जो समर ओलंपिक रहा हुआ 2021 में, हालांकि जापान के टोक्यो में, और 2022 में जो विंटर ओलंपिक हुआ चाइना के बीजिंग में हुआ। अब चार चार साल में होगा, मतलब कि 2024 में जो समर ओलंपिक होगा ये फ्रांस में होगा। फिर 2028 का ही मैं बता रही हूँ कहाँ होगा, 2028 वाला लॉस एंजल्स में, समझ गए। अब 2022 में भी क्या हुआ है, पैरालंपिक, तो सॉरी विंटर ओलंपिक, तो 2026 में होगा। अब नेक्स्ट कहाँ होगा, इटली के मिलन में। तो ओलंपिक के पांच छल्ले पांच महाद्वीपों को रिप्रेजेंट करते हैं। यूरोप महाद्वीप को रिप्रेजेंट करता है नीला रिंग, अफ्रीका महाद्वीप को रिप्रेजेंट करता है ब्लैक रिंग, अमेरिका को रेड वाला, ओशिनेशिया वाले क्षेत्र को ग्रीन और एशिया वाले क्षेत्र को blue yellow ring. International Olympic committee की स्थापना अठारह सौ चौरानवे में हुई, लॉजन स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर, थॉमस बाक अध्यक्ष हो जाएंगे।
दो ऑप्शन के बारे में बता चुकी हूँ। ओडिशा भारत में एफ I H यानी कि इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के द्वारा men's world hockey men's world cup यही होगा इस साल का 2023 वाला, अगले साल। भारत में चीता लाया जा रहा है, दशकों बाद चीता लाया जा रहा है, कहाँ से लाया जा रहा है? तो देखिए लगभग सत्तर साल बाद भारत में चीते आ रहे हैं और इसके लिए जो अफ्रीकी कंट्री है नामीबिया, इसके साथ हस्ताक्षर हो चुके हैं। मध्य प्रदेश का मैप में यहाँ कुछ श्योपुर है, इसी श्योपुर में कुनो नेशनल पार्क है और इसी कुनो नेशनल पार्क में यहाँ से लाए जाने वाले चीतों को बसाया जाएगा। भारत का पहला सौ प्रतिशत जमींदार प्रमुख बंदरगाह कौन बना है? तो अभी हाल ही में जवाहरलाल नेहरू पोर्ट, ये भी याद रखना कहाँ है, तो इसकी लोकेशन महाराष्ट्र में है। ये सभी बर्थ इसके पीपीपी, पीपीपी यानी कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप इस मॉडल पर संचालित है और ये भारत का पहला सौ प्रतिशत जमींदार प्रमुख एयर बंदरगाह बन गया है। अब ये मैप मैंने इसलिए रखा है ताकि आप लोगों को पोर्ट के बारे में एडिशनल जानकारी मिल सके। स्टैटिक जीके में ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। हल्दिया याद रखना वेस्ट बंगाल में है, पारादीप ओडिशा में है, जो इंपॉर्टेंट बताते जा रही हूँ आप लोगों को। फिर पोरबंदर गुजरात में है, भावनगर गुजरात में है, वेरावल वाला ये भी गुजरात में है, जवाहरलाल नेहरू, नेहरू महाराष्ट्र में है, पणजी मारमुगांव दोनों गोवा से याद रख सकते हो। फिर कोची अलापुझा ये केरल में हो जाएगा, एन्नोर ये तमिलनाडु वाले क्षेत्र में आ रहा है, फिर मछलीपट्टनम ये आंध्र प्रदेश में है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आप याद रख सकते हैं। अगला प्रश्न, भारत का पहला प्रमाणित हर घर जिला कौन बना है? हर घर राज्य पूछा जाए था तो आप जानते ही हो गोवा है, लेकिन हर घर जिला बन गया बुरहानपुर। कहाँ है ये? मध्य प्रदेश में है। तो बुरहानपुर के जिले के दो सौ चौवन गांव हर जगह नल का कनेक्शन यहाँ पहुंच चुका है। इस तरह ये पहला हर घर जल वाला जिला बन चुका है। काजा हिमाचल प्रदेश में स्थित है, दुनिया की सबसे ऊंचाई पर स्थित ई व्हीकल चार्जिंग स्टेशन यहीं स्थापित किया गया है। सांबा जम्मू कश्मीर में है, जो प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत हंड्रेड परसेंट परिवारों को शामिल कर लिया है। और जिले का डिस्कशन आए तो जामताड़ा को रिलेट कर सकते हो, ये झारखंड में है और ये आ, हर गांव में पुस्तकालय वाले भारत का पहला जिला है। अगला प्रश्न है कि अभी हाल ही में शेख मोहम्मद सबा अल सलेम किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? तो कुवैत के बने हैं। कुवैत की लोकेशन ये है, कुवैत की capital Kuwait city, currency Kuwaiti dinar है। अब किसके चौथे पुत्र हैं, कितने समय तक शासन किया, ये तो मैं आप लोगों को पढ़ने के लिए पीडीएफ में डाल रही हूँ ताकि आपको डिटेल में सारी चीजें मिले। बस जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ। यायर लेपिड श्रीलंका के प्राइम मिनिस्टर हैं, दिनेश गुणवर्धने श्रीलंका के और बांग्लादेश की शेख हसीना है। अभी हाल ही में 68 नेशनल फिल्म अवार्ड प्रोवाइड कराया गया है, है ना। इसमें सर्वश्रेष्ठ अनुकूल फिल्म अनुकूलन राज्य का अवार्ड मिला है मध्य प्रदेश को। बेस्ट एक्टर का अवार्ड अजय देवगन और सूर्या को, बेस्ट अभिनेत्री का अर्पणा को, बेस्ट हिंदी फिल्म टुरिलास जूनियर और सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म सुराई पोट्टू चुनी गई है।
हाल ही में चुने गए, लॉन्च किए गए भारत के पहले मानव युक्त ड्रोन का नाम क्या है? तो इसका नाम हो जाएगा वरुण। वरुण, इसकी रेंज 25 किलोमीटर तक की मानव युक्त यानी कि इंसानों को ले लेकर के उड़ सकता है। ये ड्रोन है जो 130 किलोग्राम तक का पेलोड यानी कि 130 किलोग्राम वजनी इंसानों को उठा करके ये उड़ सकता है। 25 किलोमीटर तक की रेंज तक जा सकता है और लगभग आधे घंटे तक उड़ सकता है। शक्ति, ये बुलेट प्रूफ जैकेट है जो कि इंडियन आर्मी द्वारा तैयार की गई थी। भारत ड्रोन है, डीआरडीओ के द्वारा डेवलप किया गया था एलएसी वाले एरिया में निगरानी रखने के लिए। निंजा भी ड्रोन ही है, रेलवे परिसंपत्तियों की रक्षा करने के लिए इसे लॉन्च किया गया था। एफआईएच के नए कार्यकारी अध्यक्ष कौन बने? अभी तक कौन थे? नरेंद्र बत्रा, इन्होंने इस्तीफा दे दिया तो सैफ अहमद ये कार्यकारी अध्यक्ष का पदभार संभाल रहे हैं। एफआईएच की स्थापना, एफआईएच इनकी इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन 1924 में स्थापना हुई, लॉजन स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर हो जाएगा। ग्रेग बार्कले आईसीसी के अध्यक्ष है, Thomas Bach international Olympic committee के। अगला प्रश्न है सर्वोच्च फिल्म अवार्ड, केरल का जो सर्वोच्च फिल्म अवार्ड है ये जेसी डेनियल के नाम से दिया जाता है, इस बार का दिया गया है केपी कुमारन को। अभी मैंने बेस्ट एक्टर का अवार्ड बताया है राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड में, जो कि अजय देवगन सूर्या ने जीता है, और दादा साहब फाल्के अवार्ड जो इक्यावनवा था रजनीकांत ने जीता है। नीरज चोपड़ा ने वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप हुई कहाँ? बताया था मैंने, अमेरिका में हुई, इसमें इन्होंने सिल्वर जीता है, गोल्ड याद नहीं रखना, सिल्वर मेडल नीरज चोपड़ा ने जीता है, ठीक है। और अट्ठासी दशमलव एक मीटर का थ्रो इन्होंने किया है। और ये जो विनर रहे थे ना ग्रेनाडा के एंडरसन पीटर, इन्होंने 90 मीटर का किया था, तो दो मीटर समथिंग से ये पीछे रहेगा और इन्होंने यहाँ पर आ, सिल्वर मेडल जीता था। अभी हाल ही में बैंकों का बैंक है जो वर्ल्ड बैंक, इसके नए अर्थशास्त्री बने, कौन बने? इंदरमित गिल बन गए हैं, है ना। एक सितंबर से पदभार संभाल लेंगे। और मैंने पहले बताया है वर्ल्ड बैंक है ना लॉन्ग टर्म लोन देती है, जबकि जो आईएमएफ है ये शॉर्ट टर्म लोन देती है। इसकी स्थापना में कंफ्यूज नहीं हुए गए, स्थापना 1944 में हुई थी, संचालन 1945 से शुरू हुआ था। वॉशिंगटन डीसी में हेडक्वार्टर है, डेविड मलपास अध्यक्ष हो जाएंगे। और अंशुला कांत इसी वर्ल्ड बैंक में सीएफओ हैं, भारतीय मूल की हैं। आईएमएफ में मुख्य अर्थशास्त्री हैं पीरे ओलिवियर। सकुराजिमा ज्वालामुखी चर्चे में था क्योंकि यहाँ विस्फोट हुआ है, ये जापान से रिलेटेड हो जाएगा। एक माउंट मेरापी ज्वालामुखी चर्चे में था, ये इंडोनेशिया वाले क्षेत्र में फटा था। 2024 के बाद कौन सा जो देश है आईएसएस इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन का हिस्सा नहीं रहेगा? तो रशिया नहीं रहेगा, क्योंकि अब ये खुद का स्पेस स्टेशन बनाने जा रहा है। स्पेस स्टेशन कहने का मतलब है, देखो एक अंतरिक्ष में उड़ता चलता फिरता टू बी एच के का फ्लैट है, जहाँ वैज्ञानिक जाते हैं, दो चार छः महीने रहते हैं, अपनी रिसर्च कंप्लीट करते हैं। तो आईएसएस इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की स्थापना ना पांच देशों की स्पेस एजेंसी के द्वारा की गई थी। नासा जो कि अमेरिका की स्पेस एजेंसी है, रॉस कॉस्मोस जो कि रशिया की स्पेस एजेंसी है, जाक्सा जो कि जापान की स्पेस एजेंसी है, ESA यानी कि यूरोपियन स्पेस एजेंसी और CSA यानी कि कनाडा स्पेस एजेंसी, इन पांच देशों ने स्थापना की थी, लेकिन अब इससे रशिया एग्जिट हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, किस नेशनल पार्क को इंटरनेशनल रेंजर अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो जानवरों की देखरेख के लिए, अच्छे प्रदर्शन के लिए जो ओरंग नेशनल पार्क है जो कि कहाँ स्थित है? असम में, इसे इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ये असम का सबसे पुराना वन्य जीव अभ्यारण्य है। इसे मिनी काजीरंगा के नाम से भी जाना जाता है। उन्नीस सौ निन्यानवे में इसे राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया है। ठीक है, और सिंगलीला नेशनल पार्क ये आपका कहाँ हो जाएगा? सिंगलीला ये है पश्चिम बंगाल में। कान्हा नेशनल पार्क ये हो जाएगा मध्य प्रदेश में, और जिम कॉर्बेट, जिम कॉर्बेट हो जाएगा उत्तराखंड में। दुनिया की जो दूसरी सबसे ऊंची चोटी है केटू गॉडविन ऑस्टिन आप इसे कहते हैं, इस पर फतह करने वाली पहली बांग्लादेशी बनी है वसीफा नजरीन। ठीक है, जिन्होंने केटू पर चढ़ाई कर ली है। ये काराकोरम रेंज में स्थित है, इसे गॉडविन ऑस्टिन के नाम से जाना जाता है। छियासी ग्यारह मीटर इसकी हाइट है। माउंट एवरेस्ट दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है, eight eight four eight point eight six इसकी मीटर है हाइट मतलब। तशनुआ सिरीर ये भी बांग्लादेशी है, पहली ट्रांसजेंडर न्यूज एंकर बनी थी। सारा गिर पहली ट्रांसजेंडर डॉक्टर, पाकिस्तान से नकोजी अंकोजी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की पहली महिला अध्यक्ष। भारतीय क्रिकेट टीम का नया टाइटल स्पॉन्सर चुना गया मास्टर कार्ड को। और अभी मास्टर कार्ड के जो ब्रांड एम्बेसडर भारत के चार लोग चुने गए ना, पांच लोग, लक्ष्य सेन, किदाम्बी श्रीकांत, सत्वे साईराज, रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी, ये चार थे। हाँ, चार लोगों का नाम शामिल था। अंतर्राष्ट्रीय पुरुष टी ट्वेंटी क्रिकेट इतिहास में शतक लगाने वाले सबसे कम उम्र के बल्लेबाज बन गए हैं Gustav McKeown. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि इन्होंने जब ये उपलब्धि हासिल की है तब इनकी उम्र अठारह साल दो सौ अस्सी दिन थी। ठीक है, और ऐसे क्वेश्चन में, स्पोर्ट्स का क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन में क्या ही ट्रिक याद रखोगे आप लोग, सिर्फ क्वेश्चन है और इसका राइट आंसर ही तो याद रखना है। कंट्री याद रख सकते हो, फ्रांस के क्रिकेटर हैं। तीन सौ साल बाद लूलो रोज नाम का दुनिया का सबसे गुलाबी हीरा ये पाया गया है अभी हाल ही में अंगोला में। अंगोला है कहाँ? तो अफ्रीका के मैप में ये है अंगोला। अंगोला के जस्ट नीचे नामीबिया हम लोगों ने देखा था, जहां से अफ्रीकी चीते लाए जा रहे थे। तो इस अंगोला में एक सौ सत्तर कैरेट का गुलाबी हीरा पाया गया है, चौंतीस किलोग्राम वजनी है, नाम रखा गया है लूलो रोज। तीन सौ साल बाद ये पाया गया है। किस देश के क्रिकेट ग्राउंड का नाम सुनील गावस्कर के नाम पर रखा गया है? तो इंग्लैंड का जो लिसेस्टर क्रिकेट ग्राउंड है इसका नाम सुनील गावस्कर के नाम पर रखा गया है। मैंने इनकी आ, सुनील गावस्कर से रिलेटेड, हाँ, आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल है, ये याद आ रहा था। हालांकि अब तो सात लोग शामिल हो चुके हैं, नाम नहीं भी याद रखोगे तो चलेगा। सचिन तेंदुलकर, यदि शुरू से रिवाइज करो तो अनिल कुंबले, सुनील गावस्कर, बिशन सिंह बेदी, सुनील गावस्कर सुनील गावस्कर के सचिन तेंदुलकर, राहुल द्रविड़ हैं और अभी सातवें मीनू माकंड शामिल किए गए हैं। कपिल देव भी हैं इसमें, है ना, तो सात हो जाते हैं यहाँ से। अगला प्रश्न है, किस देश से भारत को M H sixty Romeo helicopter मिले हैं? आपके ना एग्जाम में ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं कि भारत ने ये चीज ली है तो किस देश से ली है। बीपीएससी में ही सवाल पूछा गया था राफेल विमान से लेकर के, राफेल या कुछ कुछ तो था, असॉल्ट राफेल कंपनी से पूछा गया था, कुछ याद नहीं आ रहा है। देखो तो इस प्रश्न का राइट आंसर अमेरिका। अमेरिका से भारत चिनूक हेलीकॉप्टर भी ले रहा है, इसराइल से हेरॉन ड्रोन ले चुका है, फ्रांस से भारत की डील है राफेल विमान को लेकर के, और रशिया से भारत की डील है एस फोर हंड्रेड को लेकर के और A K two zero three assault rifle को लेकर के, ठीक है। तो चौंतीस हेलीकॉप्टर भारत लेना जा रहा है किससे? अमेरिका से। 2025 तक भारत को पूरे मिल जाएंगे चौबीस हेलीकॉप्टर, पंद्रह हजार करोड़ की डील है। रोमियो हेलीकॉप्टर भारत किससे लेने जा रहा है? एक लाइन में याद रखेंगे, किससे? अमेरिका से लेने जा रहा है। अंतिम प्रश्न है आज का कि किस देश की संसद में दुनिया का पहला तंबाकू निरोधी बिल पाया गया है? पाया नहीं गया है, लॉन्च किया गया है। तो न्यूजीलैंड की संसद में ये पेश किया गया है, मतलब कि कुछ कानून बनाए जाएंगे क्योंकि यहाँ बच्चे बच्चे तक कम ये इसका सेवन कर रहे हैं सिगरेट का, और लाखों की संख्या में हर साल यहाँ लोगों की मौत हो जाती है। तो इस तंबाकू के उत्पाद हैं, इसके खरीदने की जो सीमा है ये तय की जाएगी, इसमें निकोटीन की मात्रा कितनी हो ये तय किया जाएगा, सारी बातों का विशेष ध्यान विशेष रखा जाएगा। ऐसा बिल लाया गया है न्यूजीलैंड में। न्यूजीलैंड की कैपिटल है वेलिंगटन, करेंसी डॉलर, और न्यूजीलैंड कैबिनेट में शामिल पहली भारतीय प्रियंका राधाकृष्णन हो जाएंगी। अमेरिका में मलाला यूसुफजई एक्ट लाया गया था, अभी गन कंट्रोल बिल भी लाया गया अमेरिका में, फिर अबॉर्शन बिल भी लाया गया अमेरिका में। कनाडा में ये याद रख सकते हो कि प्लांट से बनी दुनिया की पहली कोरोना वैक्सीन। और जापान से क्या रिलेट करोगे? जापान तो हैनले पासपोर्ट इंडेक्स में टॉप पर है, दुनिया की डुअल मोड व्हीकल जापान ने लॉन्च की थी। चलिए इक्यानवे प्रश्न यहाँ से आप लोगों के कंप्लीट होते हैं। जल्द ही दो तीन दिनों में कोशिश करूंगी कि अगस्त मंथली आप लोगों को प्रोवाइड करा दूं। मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you so much.